Dosto Es video me हम बात करेंगे Point to Point Internet के बारे में। अब देखिए यहाँ पर डिफरेंस ये है, Point to Point Internet एक अलग चीज़ होती है, पॉइंट टू पॉइंट wifi एक अलग चीज़ होती है। दोनों के बारे में बताऊंगा, क्या क्या इसके बेनिफिट्स है, क्या ड्रॉबैक है, वो सब कुछ डिटेल में बताऊंगा, क्या आपको ये लेना चाहिए और अगर आप गाँव में रहते हैं तो आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, कैसे हो सकती है वो मैं आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ आफ्टर this intro. दोस्तों ये Point to Point Internet एक बहुत बढ़िया service है अगर आप एक गांव में रहते हैं और आपको फास्ट रिलायबल इंटरनेट चाहिए तो। स्टेबल इंटरनेट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। अगर हम मोबाइल डेटा की बात करें तो वो स्टेबल नहीं होता है। ये मैंने मेरे पिछले वीडियो में भी बताया था। जो मैंने बीएसएनएल का ब्रॉडबैंड लगा रखा है फाइबर वाला, वो एक स्टेबल इंटरनेट है। भले ही उसमें स्पीड मुझे लगभग मेरे जो मोबाइल में मिलती है, वी आई में आजकल काफ़ी अच्छी स्पीड मिलने लग गई है जियो के मुकाबले अगर हम बात करें, उसमें भी तीस पैंतीस एम बी पी एस की स्पीड मिल रही है, बट वो स्टेबल नहीं है। स्टेबल की हम बात करें यहाँ पर कि कंटिन्यूसली सेम स्पीड मिलना, मोबाइल में आपको कंटिन्यूसली पूरे दिन भर सेम स्पीड नहीं मिलती है, वो यूज़र के हिसाब से कम ज़्यादा होती रहती है। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है कि क्यों मोबाइल की स्पीड आपको सेम नहीं मिलती, वो वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आ रहा है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम Point to Point Internet की बात कर रहे थे, ये सब हम छोड़िए, स्टेबल इंटरनेट आपको मिलेगा Point to Point Internet में भी। अब ये Point to Point Internet होता क्या है सबसे पहले ये हम देखते हैं, और फिर पॉइंट टू पॉइंट wifi क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है बट आपको इन्फॉर्मेशन जो नॉलेज है वो काफ़ी कुछ यहाँ पर मिलेगी। मैंने काफ़ी सारी रिसर्च करी है, ऐसा नहीं है कि मैं खुद से ऐसा वीडियो बना रहा हूँ, कुछ भी तो बोल रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने रिसर्च करी उसके बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। देखिए Point to Point Internet में होता क्या है, बेसिकली क्या होता है, जो थर्ड पार्टी वेंडर की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि जो फाइबर ऑप्टिक्स केबल जो बिछी हुई है पूरे इंडिया की हम बात करके चलें तो बीएसएनएल की बिछी हुई है और यहाँ पर एयरटेल, जियो इनकी बिछी हुई है, वीआई की अभी अभी आई है, इनके बारे में हम बात नहीं करेंगे। तो मेन जो होती है जो आपको गाँव में भी मिल जाएगी, आपकी जो तहसील है वहाँ तक आपको बीएसएनएल की आ, कोई भी अगर हम गांव की बात करें, डिस्ट्रिक्ट छोड़िए, तहसील में आपको बीएसएनएल की फाइबर केबल मिल जाएगी। बट अगर आप तहसील से भी एक 25 किलोमीटर दूर कोई गांव में रहते हैं या फिर 5 किलोमीटर दूर कोई गांव में रहते हैं तो वहाँ पर आपको ब्रॉडबैंड नहीं मिलेगा। वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, तो वहाँ पर काम में आता है Point to Point Internet. अब ये Point to Point Internet में होता क्या है, देखो बेसिकली क्या होता है, जो फाइबर ऑप्टिक केबल होती है वहाँ पर आपको बैंडविड्थ मिल जाती है। जो थर्ड पार्टी वेंडर होते हैं वो क्या करते हैं, बैंडविड्थ खरीद लेते हैं बीएसएनएल से। अब बीएसएनएल बैंडविड्थ दे देता है, बीएसएनएल बैंडविड्थ बेचता है। अब बैंडविड्थ क्या होती है, बैंडविड्थ ये होती है कि उनकी जो फाइबर ऑप्टिक केबल जा रही है वहाँ पर स्पीड है मान लो उस फाइबर ऑप्टिक केबल की 10 Gbps। अब कोई थर्ड पार्टी वेंडर है, फॉर एग्जांपल मैं ही ले लूँ, मैंने उस 10 Gbps में से स्पीड ले ली 2 Gbps की, मैंने जो बैंडविड्थ है वो 2 Gbps वो खरीद ली।
अब मैं क्या करूँगा, वहाँ पर मेरा पूरा इंस्ट्रूमेंट वगैरह लगाऊंगा और वो दो G B P S speed मुझे पूरी मुझे मिलेगी। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर एक सेटअप करना है बेसिक सा, सबसे ऊंची जगह पर, वो जो डिसाइड करूँगा जो भी तहसील है वहाँ पर सबसे ऊंची जगह पर, एक गांव का सबसे हाई लेवल होता है, उस जगह पर मैं एक टावर खड़ा कर दूंगा सबसे ऊंचा, मतलब कि वो भी इत-, इतना ऊंचा कि वहाँ से पूरा गांव मुझे, अ, अगर मैं कुछ भी डिश वगैरह लगाऊं तो वो पूरा गांव कवर हो जाए। वो मैंने टावर खड़ा कर लिया। उसके बाद क्या होगा, अब यहाँ पर होता क्या है पॉइंट टू पॉइंट में कि खर्चा कम होता है। जो हम फाइबर ऑप्टिक केबल बिछाते हैं या, अ, कॉपर केबल भी बिछाते हैं तो उसमें खर्चा बहुत होता है। पॉइंट टू पॉइंट में खर्चा नहीं होता। आपको क्या करना है, आपने एक टावर तो लगा ही दिया है, आपको सिर्फ दूसरा जो बॉक्स है आपका, जो छतरी भी नॉर्मली हम बोलते हैं, ये जो छतरी इस तरह की छतरी होती है इंटरनेट की, वो आपको क्या करना है, कस्टमर के घर जाके लगाना है। बेसिक सा सेटअप होता है, कस्टमर के घर पे जाके उसको इंस्टॉल करना है और उसको पॉइंट करना है आपका जो मेन टावर लगा है उसकी तरफ, उसको पॉइंट कर दिया आपने उसकी तरफ और सिर्फ उसको, अ, सेटअप करना है और सेटअप करने के बाद उसको एक स्पीड देनी है। वो जो सर्वर आपने प्लान किया है उस सर्वर पे, उस सर्वर से आपको एक स्पीड दे देनी है, उस कस्टमर को असाइन कर देनी है। आपने दो जी बी पी एस ले रखी है, दो जी बी पी एस में से उसको दस एम बी की स्पीड दे दो, जो कस्टमर है उसको असाइन कर दी, तो आपकी जो दो जी बी पी एस की स्पीड है उसमें से दस एम बी पी एस की स्पीड उसको कंटिन्यूसली मिलेगी, फिर चाहे दिन हो रात हो कितनी भी हो। अब यहाँ पर, अ, जो डेटा है, जो डेटा लिमिट होती है, कैपिंग होती है, वो नहीं होती, क्योंकि हमने यहाँ पर स्पीड खरीदी है बी एस एन एल से। हमने कोई, अ, वो नहीं खरीदा कि इतनी, अ, टीबी तक वो फ्री रहेगा उसके बाद स्पीड कम हो जाएगी, नहीं, वो नहीं खरीदा। ये जो पॉइंट टू पॉइंट होता है इसमें कोई कैपिंग होती नहीं है। ऐसा कोई सर्विस प्रोवाइडर मिलता है तो वो आपको कभी ये नहीं बोलेगा कि आपको हम, अ, लिमिट वाला प्लान दे देंगे, वो नहीं होता है यहाँ पर। हमेशा वो अनलिमिटेड ही होता है, बस उसकी स्पीड कम होती है और प्राइस ज़्यादा होती है। क्योंकि प्राइस इसलिए ज़्यादा होती है क्योंकि वो खुद भी तो जो जिसने लिया है वो, अ, बैंडविड्थ लिए वो भी ज़्यादा प्राइस में ले रहा है और वो जो पूरा सेटअप करेगा उसका कॉस्ट भी आपसे ही लेगा। तो करीबन इसमें पाँच से छः हज़ार या दस हज़ार या पंद्रह हज़ार तक का कॉस्ट भी एक कस्टमर को आ सकता है। वो डिपेंड करेगा उस वेंडर के ऊपर कि वो कौन सी, अ, जो है डिश यूज़ कर रहा है या कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा है पॉइंट टू पॉइंट के थ्रू। पॉइंट टू पॉइंट में यहाँ पर, अ, इंटरनेट में बहुत सारी टेक्नोलॉजी आती है, वो कॉस्टली भी होती है और, अ, कम कॉस्टली भी होती है। कम कॉस्टली में क्या होता है, स्पीड कम होती है, थोड़ी सी ज़्यादा कॉस्टली करेंगे उसको तो स्पीड बढ़ जाएगी पर उसका कॉस्ट भी बढ़ जाएगा, इंस्टॉलेशन जो, जो चार्ज है वो बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मंथली हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये या आठ सौ रुपये, छः सौ रुपये, डिपेंडिंग कि आपका प्लान क्या है। अब इसमें कम प्लान से भी स्टार्ट होता है। अब कम प्लान में यहाँ पर आप देखिए पाँच एम बी पी एस का प्लान लेंगे तो आपको कंटिन्यूसली पाँच एम बी पी एस तो मिलेगी ही मिलेगी, उससे कम नहीं मिलेगी। तो ये एक डिफरेंस आता है पॉइंट टू पॉइंट इंटरनेट में और मोबाइल डेटा के जो इंटरनेट है उसमें। तो ये पूरा सेटअप होता है पॉइंट टू पॉइंट। अब ये इसकी जो, अ, आप सोच रहे होंगे कि यार ये तो सिर्फ उसी गांव में होगा, नहीं, इसकी जो, जो हमने टावर खड़ा किया था, जो फर्स्ट स्टेप में मैंने बताई थी टावर खड़ा करेंगे, उसका जो डिस्टेंस होता है वो कितने किलोमीटर तक आप देख सकते हैं, forty kilometre, up to forty kilometre.
अब जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती जाएगी स्पीड कम होती जाएगी। अब दो जी बी पी एस की स्पीड ली है, अब जो उसी गांव में आप दो जी बी पी एस की स्पीड सबको दे सकते हो, वो वो चलेगा। वहाँ पर हंड्रेड एम बी पी एस की भी दे सकते हो, दो सौ की भी दे सकते हो उसी गांव में, वहाँ तो चल जाएगी, वो मिल जाएगी। बट अगर पाँच किलोमीटर है वहाँ पे स्पीड कम हो जाएगी, वहाँ पर आप नहीं दे सकते। वहाँ पे आपको फॉर एग्जांपल मान के चलेंगे हंड्रेड एम बी पी एस तक की स्पीड दे सकते हो। अब जैसे दस किलोमीटर हुआ तो वहाँ पे फिफ्टी एम बी पी एस की स्पीड दे सकते हो। अब उससे पंद्रह हुआ तो वहाँ पर आप पच्चीस एम बी पी एस की स्पीड दे सकते हो। अब डिस्टेंस बढ़ती गई, यानी कि बीस किलोमीटर दूर आपको एक कनेक्शन देना है किसी को, कस्टमर को, तो वहाँ पर आप दस एम बी पी एस की स्पीड दे सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं दे सकते हो। तो ये डिफरेंस आता है और ये ऐसा अप टू आप चालीस किलोमीटर तक दे सकते हो। तो एरिया काफ़ी ज़्यादा कवर हो गया, उस हिसाब से हम देखें यहाँ पर तो जो स्पीड है वो भी कम होती जाएगी। तो ये होता है point to point internet. अब हम बात करते हैं यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट wifi के बारे में। पॉइंट टू पॉइंट wifi जो है वो पूरा अलग होता है। वो इसलिए मैं इंक्लूड कर रहा हूँ इसमें क्योंकि आप दोनों में कंफ्यूजन ना हो आपको, तो इसके बारे में एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। तो पॉइंट टू पॉइंट wifi क्या होता है, जैसे आपने अभी मैंने मेरे घर में इंटरनेट लिया, अब मुझे सामने वाले के घर में आ, मतलब मेरा एक सामने घर भी है मान लो, अभी मेरा पड़ोसी है, उसी को इंटरनेट चाहिए, बट वो कनेक्शन नहीं लेना चाहता, वो मेरे थ्रू ही नेट चलाना चाहता है। बट यहाँ से मैं वहाँ में केबल डालूंगा तो वो मेरे लिए सही नहीं है। बट मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, wifi के थ्रू उसको कनेक्शन दे सकता हूँ। तो एक डिवाइस आता है तीन हज़ार रुपये का सिर्फ, वो क्या करूँगा, वो मैं एक मेरे घर पे थोड़ी सी डिस्टेंस पे उसको फिट कर दूंगा, एक लेन केबल उस डिवाइस में डालूंगा, सेम प्रोसेस करूंगा मैं उधर सामने वाले के घर में भी, एक डिवाइस उसके घर पे छत पे लगाऊंगा और उससे ले ले जाके एक लेन केबल डालूंगा, वहाँ पर एक राउटर फिट कर दूंगा, सिर्फ एक राउटर, मॉडेम नहीं लगाना है, सिर्फ एक राउटर लगाना है। वो राउटर ले जाके लेन केबल उसमें लगेगी राउटर में और वो वहाँ पर wifi चल जाएगा। उससे लेन भी यूज़ कर सकते हैं, wifi भी यूज़ कर सकते हैं और उसमें स्पीड भी काफ़ी अच्छी होती है, दो सौ तीन सौ। अब डिपेंड करता है कि आपने जो घर पे कनेक्शन ले रखा है ब्रॉडबैंड वो कितना है। तो ये होता है पॉइंट टू पॉइंट wifi. इसके ऊपर हम डिटेल में वीडियो बनाएंगे। अभी ये जो डिटेल वीडियो था ये था पूरा पॉइंट टू पॉइंट इंटरनेट के बारे में। अब देखिए आपके आसपास चालीस पचास किलोमीटर तक दूर अगर आपको एक गांव में है और आपको इंटरनेट चाहिए ब्रॉडबैंड वाली स्पीड में, नहीं कि स्टेबल वाली स्पीड में, तो देखिए पॉइंट टू पॉइंट कोई दे रहा है क्या इंटरनेट आपको, तो आपको रेल नेट का मिल सकता है। रेल नेट जो है वो पॉइंट टू पॉइंट में ही वर्क करता है। तो आप देखिए आपके पास कोई रेलवे स्टेशन है तो वहाँ के थ्रू आपको ज़रूर से रेल नेट का इंटरनेट मिल सकता है, वो पॉइंट टू पॉइंट में ही वर्क करते हैं, तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए अगर आपके पास ब्रॉडबैंड नहीं आ रहा है तो। तो ये आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा और आपको कनेक्शन भी मिल जाएगा। बट हाँ, इसका एक ड्रॉबैक है कि यहाँ पर आपको जो है वो कॉस्ट बहुत ज़्यादा देनी पड़ती है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट, और इसकी जो प्लान है वो भी बहुत महंगे आते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्पीड चाहिए तो ज़्यादा स्पीड वाले प्लान जो है वो बहुत महंगे आते हैं। और इसकी इंस्टॉलेशन चार्ज तो आपको पता ही है, क्योंकि वो डिश लगाते हैं, मॉडेम लगाते हैं, उसका रिसीवर वगैरह वो सब लगाते हैं, तो वो डिपेंड करता है पाँच से हज़ार से दस हज़ार के बीच में डिपेंड करता है वो वेंडर के ऊपर कि वो कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा है। अब इसका एक और ड्रॉबैक ये है कि यहाँ पर आपको जो वेदर ख़राब होगा उसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़्यादा नहीं आएगा, थोड़ा सा आ जाएगा, ज़्यादा नहीं क्यों आएगा क्योंकि ये पॉइंट टू पॉइंट है, ये कोई सैटेलाइट से आपको इंटरनेट नहीं मिल रहा है, ये पॉइंट टू पॉइंट मिल रहा है, तो आपको ज़्यादा नहीं आएगा। बट हाँ, अगर कुछ बीच में आ गया, जैसे कि कोई पेड़ आ गया बीच में, जैसे पेड़ छोटे होते हैं, आपने इंटरनेट लगाया, धीरे धीरे दो तीन चार पाँच साल बाद पेड़ बड़ा हो गया और वो आपकी जो पॉइंट टू पॉइंट आ रहा है उसके बीच में आ गया, तो वो पेड़ काटना पड़ेगा और कोई सोल्यूशन नहीं है। ये दोनों ड्रॉबैक हैं और कोई ड्रॉबैक नहीं है इसके। तो I hope आप समझ गए होंगे कि ये जो point to point internet है ये क्या होता है और कब ये काम में आ सकता है और कब इसका यूज़ का आप कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन को आपके लिए कमेंट सेक्शन मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर से उसका रिप्लाई करूंगा, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.